नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे Vinay study can में स्वागत है। दोस्तों, यदि आप cgpsc, vyapam या इससे रिलेटेड किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, हम लाए हैं आपके लिए छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन, जिसके अंतर्गत आज देखेंगे हम सोनगंगा अपवाह तंत्र। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आने वाले हमारे और नए जितने भी वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन जो है आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, सोनगंगा अपवाह तंत्र, सोनगंगा अपवाह तंत्र। दोस्तों, सोनगंगा अपवाह तंत्र का ढाल छत्तीसगढ़ में उत्तर की ओर है। सोनगंगा अपवाह तंत्र यह जो है कुल अपवाह तंत्र का 13.63% है। यह छत्तीसगढ़ का तीसरा बड़ा अपवाह तंत्र है। सोनगंगा अपवाह तंत्र के अंतर्गत छत्तीसगढ़ की तीन प्रमुख नदियां शामिल हैं: बनास नदी, रिहंद नदी और कन्हार नदी, और इनकी सहायक नदियां जो है शामिल है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं बनास नदी। दोस्तों, बनास नदी का उद्गम मांसटोली की पहाड़ी से भरतपुर तहसील कोरिया जिले से होता है। दोस्तों, बनास नदी छत्तीसगढ़ व मध्य प्रदेश की सीमा पर बहती है। बनास नदी मुख्य रूप से कोरिया में बहती है और इसकी प्रमुख सहायक नदी है गोपद नदी। दोस्तों, गोपद नदी का उद्गम सूरजपुर जिले के सोनहट पहाड़ी से होता है और गोपद नदी जो है छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश की सीमा पर बनास नदी पर जाकर मिल जाती है। दोस्तों, गोपद नदी छत्तीसगढ़ के सूरजपुर और कोरिया जिले में बहती है। गोपद नदी की सहायक नदी है लोधर नदी। इसके बाद देखते हैं दोस्तों रिहंद नदी। दोस्तों, रिहंद नदी सरगुजा जिला की जीवन रेखा है। रिहंद नदी का उद्गम सरगुजा जिले के मितरिंगा पहाड़ी से होता है और इसका विसर्जन उत्तर प्रदेश के रेणुकूट नामक स्थान पर सोन नदी में होती है। दोस्तों, रिहंद नदी को रेणु व रेण नदी कहा जाता है। रिहंद नदी की लंबाई है 145 किलोमीटर। रिहंद नदी में उत्तर प्रदेश में रिहंद परियोजना स्थापित किया गया है, जिसे गोविंद वल्लभ पंत परियोजना कहा जाता है। दोस्तों, रिहंद नदी की प्रमुख सहायक नदियां हैं महान, मोरनी, गोबरी, सूर्या और घुनघुटा।
इसके बाद देखते हैं दोस्तों कन्हार नदी। दोस्तों कन्हार नदी का उद्गम जशपुर जिला के पंडरापाठ में स्थित बखोना चोटी से होती है। यह नदी छत्तीसगढ़ व झारखंड की सीमा पर बहती है और इस नदी की लंबाई है 115 किलोमीटर। दोस्तों यह मुख्य रूप से जशपुर और बलरामपुर जिला में बहती है। इस नदी के तट पर बलरामपुर में दीपाडीह नामक स्थल बसा हुआ है। दोस्तों यह दीपाडीह जो है एक प्राचीन स्थल है। इसके बाद देखते हैं दोस्तों कन्हार नदी की प्रमुख सहायक नदियाँ। दोस्तों कन्हार नदी की प्रमुख सहायक नदियाँ हैं सिंदूर नदी, पेंगन नदी, चिनाब नदी और गुलफुला नदी। ये चारों नदियाँ जो है कन्हार नदी की प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। Thank you दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर बने रहने के लिए। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम आपके लिए ऐसे ही नए नए वीडियो लाते रहें और बेल का आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे। Thank you दोस्तों, thank you.